दोस्तो आज हम आपको कुछ ऐसे इंट्रेस्टिंग और सांदार हिंदी बैप्सरिज के बारे में बताएंगे जिने अभी तक बहुत से लोगों ने नहीं देखा होगा ये बैप्सरिज बहुत ज्यादा हीट हुई थी पलस इन्हें बहुत अधिक पसंद भी किया गया था तो चलिए बीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं इन बैप्सरिज के बारे में नमबर वन पर है चकरबियू दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इन्टरनेट हमारी लाइफ लाइफ लाइन बन चुकी है लेकिन इस इन्टरनेट के कुछ गुड इफैक्ट और कुछ बैड इफैक्ट भी है इस complete बैप स्रीज में कुछ bad effect को दिखाने की कोशिस की जाएगी बैप स्रीज की स्टोडी बेस्ट है Crime and Thiller Activity के उपर बैप स्रीज की स्टोडी उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है जो कि science fiction और serial के लिए अक्टिविटी के उपर बैप स्रीज या बेप मोबी देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं बैप स्रीज रिलिज की गई है MX player पर और इसे IMDB rating देती है 10 में से 5.9 की नमबर टू भोकाल सिजन 2 दोस्तों जैसा की हम सभी जानते हैं कि भोकाल की सिजन 1 बहुत ज़्यादा हिट रही थी और लोगों को इसके real story बहुत ज़्यादा पसंद भी आयी थी बैप स्रीज की स्टोडी की अगर हम बात करें तो बैप स्रीज के सिजन 1 में बहुत सारे पहलूओं को एक्चूली में अंसुलजी रख दी गई थी और उनी अंसुलजी पहलूओं को इस बार सीजन टू में सुलजाया गया है जो कि आपको काफी हद तक बहुत ज़्यदा पसंद भी आएगी बैप स्रीज की कॉंसेप्ट औप स्टोरी एक सची घटना से ली गई है बैप स्रीज रिलिश की गई है एमेक्स पिलेयर पर और इसे आइम डीबी रेटिंग देती है 10 में 8.1 की नमबर 3 मस्य कांड दोस्तो एक कम्पलेट बैप स्रीज इस्पेसली उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है जो की क्राइम और थीलर बैप स्रीज देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते है बैप स्रीज की स्टोरी की अगर हम बात करें तो बैप सरीज की स्टोरी एक्चूल में मस्य कांड को लेकर बनाई गई है और इस केस को पुलिस ओपिसर की स्टरा से सौल करते हैं यही दिखाने की कोशिस की जाएगी इस कम्प्लिट बैप सरीज में बैप सरीज रिलिज की गई है 18 नौंबर 2K21 में ओ भी MX पले यार पार बैप सर और से सकते हैं झाल सरुक्चल में जाति है थी जाति है झाल झाल